अगर छोटे गांव कसवों पर भी कार्य किया जाए तो निश्चय ही इतिहास में नई नई परतें खुलेंगी, नई जानकारियां प्राप्त होंगी, जो इतिहास में व्याप्त रिक्त स्थान की पूर्ति करेगी। कन्नौज से बिल्हौर जाते रास्ते में पड़ता है एक कस्बा शिवराजपुर। गंगा तट से सटे इस कस्बे में कभी यहाँ गंगा किनारे चंदेलवंश के राजा शिवराज देव का एक किला हुआ करता था। भारतीय पुरातत्व विभाग इसकी देख रेख कर रहा, लेकिन फिर भी किला खंडहर हो चुका है। वर्ष 1336 में चंदेल वंश के राजा शिवराज देव ने शिवराजपुर की स्थापना की थी। उन्होंने यहाँ पर बड़े किले का निर्माण कराया था, जिसे 1857 की क्रांति के बाद अंग्रेजों ने इसे ध्वस्त कर दिया था। चंदेलवंशी इस किले से जुड़े कुछ मंदिर अभी भी विद्यमान है, जिसमें से एक है गंगा तट पर स्थित khereshwar mandir. मंदिर में शिवलिंग के महाभारत कालीन होने की मान्यता है। कहते हैं पहले दर्शन व पूजन अजर अमर द्रोणपुत्र अश्वत्थामा करते हैं। जब पुजारी नित्य प्रातःकाल मंदिर के पट खोलते हैं तो शिवलिंग पर पहले से विशेष पुष्प और जल चढ़ा हुआ मिलता है। ब्रिटिश काल में Rajasati prasad चंदेल अंग्रेजों से लोहा लेने में स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के साथ थे। ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ जंग में तात्या टोपे के खास सहयोगी थे। शिवराजपुर के सीमा क्षेत्र में उन्होंने 1857 के स्वतंत्रता संग्राम में अपनी प्रजा के साथ मिलकर अंग्रेजों से लोहा लिया था। उनकी वीरता के चर्चे आज भी किए जाते हैं। झांसी से बिठूर तक आजादी की क्रांति की रणनीति राजा इसी किले में बनाई गई थी। बाद में अंग्रेजों ने ये जानकारी मिलने के बाद किले पर हमला बोलकर राजा को बंदी बना लिया था। यहाँ कई दिन तक युद्ध चला था। Rajasati prasad ने किले से गंगा घाट तक पाँच किलोमीटर की लंबी सुरंग बनवाई थी। इस सुरंग से तात्या टोपे, बाजीराव पेशवा व रानी लक्ष्मीबाई किले के अंदर मंत्रणा करने के लिए पहुंचते थे। वीर बुंदेले आल्हा ऊदल से भी इस किले का जुड़ाव रहा है। आल्हा ऊदल कुछ दिन शिवराजपुर से आगे बिल्हौर से सटे कन्नौज जिले में राजा जयचंद के यहाँ रहे थे। कन्नौज में राजा जयचंद और आल्हा ऊदल के किले के ध्वंसावशेष अभी भी मौजूद हैं।